Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि हम लोग इन सेशंस के अंदर Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, बात करें Current affairs की, वो Current affairs जो हमारे लिए prelims plus mains for the 2021 के लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेंगे। हम लोग इन 70 Days के अंदर सारे के सारे Current affairs को बहुत ही वेल एक्सप्लेन्ड मैनर से कवर अप कर रहे हैं। और जो Current affairs हम लोग 70 Days के अंदर कवर अप कर रहे हैं वो रहेंगे आपके March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs, यानी कि more than more than one years के Current affairs हम 70 Days के अंदर कवर अप करेंगे। और ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, powered by the Abhimanyu IAS। Clear? और अगर देखा जाए अभी तक हमने March, अप्रैल, मई, जून, जुलाई एंड अगस्त को कवर अप कर लिया है स्टूडेंट्स। और बात करें सितंबर की, तो सितंबर के ऊपर अभी तक का हमारा एक लेक्चर जा चुका है, लेक्चर 31, और आज हमारा लेक्चर नंबर 32 भी सितंबर 2020 के Current affairs के ऊपर ही रहेगा। क्लियर है? बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, हम लोग इसी तरीके से बड़े वेल एक्सप्लेन्ड मैनर से हर एक मंथ की न्यूज़ को आराम से करते जाएंगे। क्लियर है? तो आज का हमारा lecture number 32 based on the September 2020 current affairs को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और अगर मैं अपना इंट्रोडक्शन दूं तो students, myself Karam Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS। तो हमारी आज की सबसे पहली न्यूज रहती है स्पेशल फ्रंटियर्स फोर्स, जो है आपकी विकास बटालियन, और ये न्यूज आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी for the GS paper 2 and GS paper 3 के लिए। तो शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। यहां पे लिखा <clears throat> कि द स्पेशल फ्रंटियर फोर्स, एक स्पेशल फ्रंटियर फोर्स है, unit referred to as a Vikas battalion, उसको विकास बटालियन का दर्जा दिया गया है। बोला गया है, अरे क्यों बोला गया, इसके पीछे न्यूज अराइज होने का मेन कारण क्या था, रीजन क्या है, उसको पढ़ते हैं आज हम लोग। तो यहां पे लिखा गया कि had been said to be instrumental in the preventing Chinese occupation on the line of actual control in the Ladakh. Concept पे फोकस करना, हमने अभी तक का लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे कई न्यूज को पढ़ लिया है कि आपकी जो गलवान वैली को लेकर प्रॉब्लम रही, गलवान वैली में क्या प्रॉब्लम थी? पैंगोंग सो लेक को लेकर। अरे पैंगोंग सो लेक को लेकर क्या प्रॉब्लम्स थी? जो फिंगर एट को लेकर प्रॉब्लम थी। ईवर हम हमने फिर देख लिया था लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो आपकी तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, वेस्ट, ईस्ट और मिडल सेक्टर। तो वहां पे लिखा है कि had been said to instrumental in preventing, रोक कर रखना है, बचा कर रखना है चाइना के ऑक्यूपेशन से on the LAC in Ladakh पे। तो जो आपकी स्पेशल फ्रंटियर फोर्स गठित की गई थी कब, इंपॉर्टेंट है ये चीज, फोर्टीन्थ नवंबर को 1962 में, in the immediate aftermath of the 1962 Sino India war. After the 1962 war, तो उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई के बाद क्या होता है, the Central Bureau, sorry, the Central Intelligence Agency CIA and the Intelligence Bureau decided to train a 5000 strong force of Tibetan for possible missions against China. तो क्लियर है, तो यहां पे आपको देखने को मिल रहा है कि 5000 मिलिट्री आर्मी मेंस को ट्रेन किया गया था, तिब्बतन फोर्स को ट्रेन किया गया था ताकि कोई भी अगर मिशन लॉन्च करना पड़ जाए अगेंस्ट चाइना। क्लियर है। और इसको ट्रेनिंग किसके द्वारा दी गई थी 1962 की लड़ाई के बाद? वो दी गई थी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी के द्वारा, जिसको बोला गया CIA एंड इंटेलिजेंस ब्यूरो के द्वारा, जो आईबी है भारत की। क्लियर, चलें आगे। तो स्टूडेंट्स यहां पे लिखा CIA के लिए कि जो आपकी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी है had been involved in a covert program to train the Tibet guerrillion to fight the Chinese force in the Tibetan since 1950. जो गुरिल्ला वॉर एक टेक, एक टेक्निक रहती है कि इस ढंग से जो लड़ाई लड़ी जाती है, एक टेक्निक है गुरिल्ला वॉर। आगे आता है कि the Central Intelligence Agency is a civilian foreign intelligence services of the federal government of United States of America. Important again. अरे जो सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी CIA है ना, वो एक फॉरेनर इंटेलिजेंस सर्विसेज है, किसकी? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की। क्लियर, कोई डाउट तो नहीं है? आगे देखते हैं। यहां पे लिखा the recruits initially consisted of, तो इसके अंदर जो रिक्रूटमेंट्स की गई, याद रखें जो इसके अंदर रिक्रूटमेंट्स की गई हैं सबसे पहले वो कौन कौन से थे? वो थे Tibetan refugees hailing from the Khampa community. ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी। अरे कौन सी कम्युनिटी के लोग हमें देखने को मिले? कंपा कम्युनिटी के लोग देखने को मिल गए थे। Now it has a mixture of Tibetan and the Gorkhas. ये तो है मेरे पास बैकग्राउंड।
कि विकास बटालियन के अंदर जो रिक्रूटमेंट्स की गई थी वो तिब्बतन रिफ्यूजीज की थी, वो रिफ्यूजीज जिसको आपने कंपास कम्युनिटी बोल दिया। बट अगर मैं आज की बात कर लूँ, 2020 की बात कर लूँ या 21 की बात कर लूँ स्टूडेंट्स, तो आज आपको विकास बटालियंस में कौन से आर्मी मेन देखने को मिलेंगे, तो वो है Tibetans and the Gorkhas regiment. Clear? Even यहां लिखा कि it was previously named Establishment 2020, again important for the prelims. ये बैकग्राउंड दिखा रहे हैं स्टूडेंट्स आपको, याद रखें यही थोड़ा सा डाटा इंपॉर्टेंट रह सकता है कि सबसे पहले इसका नाम रखा गया Establishment 22 as it was raised by the Major General Sujan Singh Uban, an artillery officer who had commanded 22 mountain regiments. ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं बार-बार आपको बोलता हूं, कई चीजें ऐसी रहती हैं जो civil services examination point of view से ना इंपॉर्टेंट रहती हैं, और वो ये चीज है क्योंकि यहाँ पे हम, हमें बैकग्राउंड पता लगा है, एक हिस्ट्री पता लगी है विकास बटालियन की कि उसको सबसे पहले किसने गठित किया था, और अगर गठित कर दिया था तो उसका पहले नाम क्या विकास बटालियन ही था क्या? तो नहीं माय डियर स्टूडेंट्स, यहां पे लिखा है कि सबसे पहले इसका नाम था एस्टैब्लिशमेंट ट्वेंटी, सॉरी, 22 और बनाया गठित किया गया था मेजर जनरल सुजान सिंह उबन के द्वारा, जो एक आर्टिलरी ऑफिसर हैं। आर्टिलरी गन्स रहती हैं, याद रखें, उसके ऑफिसर थे जिन्होंने गठित किया था, who had commanded 22 mountain regiment. Clear? Even यहां पे लिखा जो एस डबल एफ आपकी स्पेशल फोर्स है, under the purview of the cabinet secretariat, ये आज की बात कर रहे हैं, आज की, where it is headed by the inspector general who is an army officer of the rank of the major general. The unit that comprises the special forces are known as a Vikas Battalion. Important, again important है। ये हमने आज की बात कर ली। और अगर बात करें, कहते दे आर हाईली ट्रेंड, ये काफी ज्यादा ट्रेंड रहते हैं, स्पेशल फोर्सेस पर्सनल्स हैं, हु कैन अंडरटेक, अब ये अंडरटेक कर सकते हैं a variety of task which would normally be performed by any special force unit. Clear है? इवन फिर से इंपॉर्टेंट है, कहते हैं women soldiers too form a part of special forces units and perform specialized task. तो इसके अंदर वुमेन सोल्जर्स को भी इंक्लूड किया गया है। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे चलते हैं। यहां पे देखा, इसका हिस्ट्री बताया गया कि जो ऑपरेशन ईगल है ये कब लॉन्च किया गया था? 1970 वॉर विद द पाकिस्तान में ऑपरेशन ईगल। फिर आया ऑपरेशन ब्लू स्टार जो clearing Amritsar Golden Temple in the 1984। Then third time Operation Meghdoot, यहां पे लिखा गया secure, securing the Siachen glacier in the 1984। Important है स्टूडेंट्स।
हालांकि इसमें सबसे ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेंगे आपके ये चीजें माय डियर स्टूडेंट्स, ये चीज securing the Siachen glaciers in 1984 का ऑपरेशन नेम क्या था, and that is your operation Meghdoot. ये चीज थोड़ी सी फोकस करके रखिए आप लोग, क्लियर है ना। देन आया ऑपरेशन विजय जो था कारगिल के लिए, कहते war with Pakistan at the Kargil in 1999 and many counter in insurgencies operations in the country. तो यहां यहां पे हमने विकास बटालियन की मदद ली है, क्लियर। और यहां पे ही इन्हीं ऑपरेशंस के अंदर विकास बटालियन ने बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल भी प्ले किया है। तो अगर बात करें ऑपरेशन ईगल की, 1971 में जो अंगेज पाकिस्तान शुरू किया गया था, जो आपकी स्पेशल फोर्सेस हैं operated in the Chittagong hill tract in the East Pakistan. अरे चिटागोंग की बात कर ली, ये क्या चीज है? ये एक बांग्लादेश के अंदर क्या रहेगा माय डियर स्टूडेंट्स, एक पोर्ट है, बंदरगाह है Chittagong. Chittagong Hill Tract in the East Pakistan, later Bangladesh, to neutralize Pakistan army positions and help the Indian army advance ahead. Clear? आगे बढ़ें। अगर यहां पे देखा जाए तो जो आपकी स्पेशल फ्रंटियर फोर्स जिसको आप बोल रहे हो ना, एसएफएफ, वो क्या चीज है, देखें यहां पे आप लोग, यहां पे लिखा कि स्पेशल फ्रंटियर फोर्सेस जो आपकी रहेंगी वो involved in a joint operation, वो एक जॉइंट ऑपरेशन में भी इन्वॉल्व थी with the CIA, Central Intelligence Agency जो यूएसए की है, in 1965 to place a nuclear power device on the Mount Nanda Devi, Uttarakhand to monitor the China's nuclear weapon test. Important. यहां पे हमें हिस्ट्री के बारे में जानने को मिला है कि आपकी स्पेशल फ्रंटियर फोर्सेस ने ज्वाइंट ऑपरेशन किया था Central Intelligence Agency of United States of America के साथ 1965 में, 1965 में। अरे क्यों किया स्टूडेंट्स? इसीलिए किया था, कहां पे? माउंट नंदा देवी पे जो उत्तराखंड में है, मॉनिटर किया जा सके चाइना के न्यूक्लियर वेपन टेस्ट को। क्लियर? और आगे लिखा कि however the mission had to be in abandoned and the nuclear power devices was lost on the mountains. Clear? आगे चला जाए तो यहां लिखा गया the loss of nuclear power sensors was reported by the Indian media outlets in the 1978, promoting a response from the then Prime Minister on India involvement in the mission. Clear? ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये चीज, ये बैकग्राउंड दिखाता है और इंटरनेशनल रिलेशंस भी दिखाता है कि 1965 के दौरान भी भारत के यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ किस तरह के संबंध थे। क्लियर है ना?
आगे हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है प्रोजेक्ट डॉल्फिन, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जीएस पेपर 3 के लिए। तो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं आपसे कुछ अनाउंसमेंट करना चाहूंगा, कुछ आपसे बात शेयर करना चाहूंगा कि कभी-कभी ना एक ऐसी न्यूज़ आ जाती है जिसको काफ़ी नॉर्मल स्पीड से भी कम स्लो में पढ़ाना पड़ता है, तो उनमें से आपकी प्रोजेक्ट डॉल्फिन एक ऐसी न्यूज़ रहती है। सो, मेरे कहने का ये मतलब रहेगा कि मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे डाटा ऐड ऑन ज़्यादा करूँगा और यहाँ पे मेरी स्पीड नॉर्मल से थोड़ी सी कम रहेगी, क्योंकि ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अब मैं अगर इसके क्रक्स पे पहुंचूँ ना, अरे स्टूडेंट्स प्रोजेक्ट डॉल्फिन क्या चीज़ है? जो डॉल्फिन हमें गंगा नदी में मिलती है, और गंगा नदी में अगर डॉल्फिन मिलती है तो गंगा को वैसे पॉल्यूट बहुत ज़्यादा किया जा चुका था। अब हम लोग एक मिशन पे हैं, नमामि गंगा, नेशनल क्लीन गंगा मिशन, तो उसके तहत हम ये दोनों चीज़ों को कोरिलेट करके आज पढ़ेंगे। तो बस आप लोग मेरे साथ बने रहें। <clears throat> यहां पे लिखा सबसे पहले कि द प्राइम मिनिस्टर, भारत के प्रधानमंत्री जी ने अनाउंस किया कि उनकी सरकार की government's plan to launch a project dolphin in his recent Independence Day speech on the 15th of August 2020. तो नरेंद्र मोदी जी ने ये लॉन्च किया है प्रोजेक्ट डॉल्फिन। क्लियर? मैं आगे बढ़ रहा हूं, यहां तक कोई डाउट नहीं है। तो स्टूडेंट्स एक और चीज बोलना चाहूंगा, अगर किसी को भी ना कोई भी डाउट रहता है, कुछ चीज ना समझ में आई हो, तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें, ठीक है। और अगर बात की जाए PDF की, तो आपको हर एक सेशन के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाकर, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए, वहां पे आपको PDF लिंक डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। तो यहां पे लिखा कि जो प्रोजेक्ट डॉल्फिन है will be on the line of the project tiger, कि जो प्रोजेक्ट डॉल्फिन है ना वो प्रोजेक्ट टाइगर की ही सिमिलैरिटी से लाइन में कतार में लगा हुआ है, which has helped increase the tigers population. अब स्टूडेंट्स आप लोग थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन करें कि प्रोजेक्ट टाइगर में ऐसा क्या चीज है। तो प्रोजेक्ट टाइगर शुरू करते हैं हम लोग। नंबर 1, यहां पे लिखा गया it is an ongoing centrally sponsored scheme कंसेप्ट बोला गया कि ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मतलब भारत सरकार के द्वारा ही निवेश किया गया है ये स्कीम को, और कौन से मंत्रालय के अंदर आ गई? Of the ministry of environment, forest and climate change, providing central assistance to the tigers for, अरे क्यों टाइगर को बचाना है, for the tiger conservation in designated tiger reserves. Clear? और अगर और भी डाटा ऐड ऑन किया जाए तो यहां पे लिखा गया कि total two hundred nine, sorry, twenty nine hundred sixty seven tigers are there in India. अगर भारत की बात की जाए तो as per the data in 2020 के अकॉर्डिंग है ये इन इंडिया। और अगर बात की जाए उनतीस सौ सतासठ अगर हमारे पास टाइगर्स है भारत के अंदर तो कौन-कौन से स्टेट्स में है? Number one is your maximum हमें कहां पे देखने को मिलते हैं? मध्य प्रदेश में, और सेकंड इज योर कर्नाटका। तो स्टूडेंट्स ये है हमारा प्रोजेक्ट टाइगर जो भारत सरकार के द्वारा निवेश की गई स्कीम है under the ministry of environment, forest and the climate change. तो इसी स्कीम के तहत भारत के अंदर पॉपुलेशन बढ़ी, कितनी हो गई total? 2967 tigers are there in India. और भारत के सिर्फ दो राज्यों में मैक्सिमम आपको टाइगर्स देखने को मिलते हैं और वो है एमपी मतलब Madhya Pradesh and second one is your Karnataka. तो यहां तक कोई डाउट तो नहीं है आपको? आगे चलें। ओके, तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट आया कि project got in principle approval. अब कंसेप्ट है जो प्रोजेक्ट डॉल्फिन है उसको प्रिंसिपल अप्रूवल मिल गई कब? दिसंबर 2019 में, at the first meeting of the, अरे कब? At the first meeting of national Ganga council. हमने नेशनल गंगा काउंसिल को भी पढ़ा था। नमामि गंगा के तहत एक ऐसी संगठित की गई एक काउंसिल है जो हमेशा प्रधानमंत्री जी उसको निर-, मतलब हेड करेंगे, ये बोल सकते हो, न-, निरपेक्ष करेंगे। क्लियर है? सॉरी, निरपेक्ष नहीं, हेडेड बोल सकते हो कि headed by the prime minister की टॉप अथॉरिटी किसकी रहेगी? प्रधानमंत्री जी की रहेगी। किसके अंदर? नेशनल गंगा काउंसिल के अंदर। क्लियर? अब ये भी हमने पढ़ लिया है कि it is expected to be implemented by the ministry of environment, forest and the climate change. Okay, अब स्टूडेंट्स यहां पे लिखा है ना कि नेशनल गंगा काउंसिल क्या चीज है, एक बार उसके ऊपर भी आप लोग डाटा थोड़ा सा ऐड ऑन कीजिए। नेशनल गंगा काउंसिल नंबर वन, यहां पे लिखा गया कि chaired by the prime minister of India, बिल्कुल ठीक है, ये हमने देख ही लिया है। और कब बना ये? Formed under the environment protection act, कि एनवायरमेंट एक्ट के तहत बना था ये, जिसको आपने बोल दिया एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट EPA 1986। Clear है? यहां पे देखते हैं कि जो आपका स्पेशली स्पेशल कंजर्वेशन प्रोग्राम है उसको क्या चाहिए। अरे need to be taken up for the Gangetic dolphins which is a national aquatic animal, कि जो आपकी गंजेटिक डॉल्फिन है वो नेशनल एक्वेटिक एनिमल है भारत के लिए, और also indicator species for the river Ganga spread over the several states. बिल्कुल ठीक, कहते as the Gangetic dolphin is at the top of the food chain, protecting the species and its habitat will ensure conservation of aquatic lives of the river. Clear? कोई डाउट तो नहीं है? अगर स्टूडेंट्स डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। आगे बढ़ता हूं, यहां पे लिखा कि द राइन एक्शन प्लान जो 1987 में शुरू हुआ था, कंसेप्ट है राइन एक्शन प्लान 1987 में जो शुरू हुआ of the International Commission for the Protection of the Rhines ICPR। ये क्या चीज है? Representing Switzerland, France, Germany, Luxembourg and the Netherlands helped in the conservation of the salmon fish, also an indicator species, important for the prelim perspective. आप लोगों को ये चीज पूछी जा सकती है कि राइन एक्शन प्लान 1987 के तहत हमने कौन सी स्पीशी को कंजर्व किया था, वो है सैल्मन फिश, और कौन कौन से देश इसमें इंक्लूड किए गए थे जो रिप्रेजेंट कर रहे थे, Switzerland, France, Germany, Luxembourg and Netherland. Clear है? अब मैं अगर बात करूं जो डॉल्फिन है, जो गंजेटिक डॉल्फिन है, जो गंगा रिवर के अंदर हमें देखने को मिलती है, वो उसका साइंटिफिक नेम क्या है? इंपॉर्टेंट है ये। ये state civil sorry state services में, में भी आपको पूछ सकते हैं, and that is your Plet, sorry, that is your Platanista gangetica. Clear? यहां पे लिखा कि these are generally blind and catch their prey in a unique manner. They emit an ultrasonic sound. ये जनरली ब्लाइंड रहती हैं और अल्ट्रासोनिक साउंड प्रोड्यूस करती हैं which reach the prey. They are also called shushu. Clear? ये एक इसका लोकल नेम है। फाइन, आगे बढ़े। आगे लिखा गया कि it is found mainly in the Indian subcontinents, particularly in the Ganga, Brahmaputra, मेघना। अरे इंपॉर्टेंट है। अब इसका ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट बता दिया गया कि गंगा, ब्रह्मपुत्रा और मेघना नदी के जहां पे इंटरसेक्शन दोनों का, तीनों का मिलन होता है, वहां पे आपको गंजेटिक डॉल्फिन मैक्सिमम देखने को मिली। और कहां पे? And Karnaphuli Sangu river system, it is also found in the Ganga tributaries. एक चीज याद रखिए, एक चीज याद रखिए, यहां पे लिखा है ना गंगा की ट्रिब्यूटरीज के बारे में, तो my dear students ये अगर आपकी रिवर गंगा है, इस तरीके से गंगा को कई नदियां ज्वाइन करती हैं। These are the tributaries of river Ganga. Concept याद रखना, ये कौन कौन सी हैं। अगर मैं इसको बोल दूं this is my Ram Ganga, this is my Ghaghara, this is my Gomti, और यहां पे अगर मैं बात करूं कोसी की, और यहां पे अगर मैं बात करता हूं महानदी की। अरे स्टूडेंट्स एक चीज याद रखिए, ये महानदी आपकी दार्जिलिंग से ओरिजिनेट होती है इन द वेस्ट बंगाल, और इसी नदी के ऊपर आपको मैक्सिमम गंजेटिक डॉल्फिन्स देखने को मिलती हैं। और यहां पे अगर मैं ट्रिब्यूटरी की बात कर रहा हूं ना, this is your Yamuna. Yamuna की भी फर्दर ट्रिब्यूटरीज रहती हैं, चंबल, सिंध, केन, बेटवा, धनसिरी, और एक रहती है इसकी सोन रिवर, एक रहती है इसकी पुनपुन। तो these are the tributaries of river Ganga. Clear है? चलते हैं, एक ओवरव्यू था आप लोगों के लिए। यहां पे लिखा कि the Gangetic dolphins census suggest that, अब जो गंगा नदी की डॉल्फिन्स हैं उनकी जनसंख्या को कैलकुलेट किया और वो क्या सुझाव देते हैं, सुजेस्ट that कि Gangetic dolphin population in India की भारत के अंदर गंगा डॉल्फिन की जो जनसंख्या है कुड बी अबाउट 2500 से 3000। कहते हैं as per the ministry of state for the environment, forest and the climate change, there are about 1272 dolphins in the Uttar Pradesh and the 962 in the Assam. Important.
अरे ऐसा क्यों? क्योंकि आप लोग ये चीज को थोड़ा सा फोकस करके रखिए कि हमने क्या पढ़ा है ना कि गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना नदी पढ़ी है ना, तो उसी के पर्सपेक्टिव में आप यहां पे एक चीज देख लीजिए। अरे सॉरी, जस्ट अ सेकेंड, यहां पे मैं व्हाइट पेज निकालता हूं कि जो आपकी ना रिवर गंगा है, जो आपकी रिवर गंगा है वो भारत के कौन-कौन से राज्य से निकलती है। एक तो निकलेगी वो उत्तराखंड से, उत्तराखंड के बाद वो यूपी में जाती है, फिर वो जाएगी बिहार में, देन वो कुछ हिस्सा उसका झारखंड में फ्लो करता है, झारखंड से थोड़ा सा हिस्सा फ्लो करने के बाद वो मैक्सिमम हिस्सा वेस्ट बंगाल में। और अगर उसी के पैरेलल में माय डियर स्टूडेंट्स हम लोग बात करें ब्रह्मपुत्रा की, ब्रह्मपुत्रा नदी की, तो ब्रह्मपुत्रा रिवर आपकी देखिए कंसेप्ट पे फोकस करना, तिब्बत से नमचा भरवा, नमचा भरवा एक पहाड़ी है ग्रेटर हिमालय की, वहां से डीप ये कट लेकर भारत के सबसे पहले राज्य में निकलती है, that is your Arunachal Pradesh. फिर ये असम में जाती है, ठीक है, असम से होते हुए ये कहां पे निकल जाती है? बांग्लादेश में। अरे आज अभी हमने तभी तो पढ़ लिया ना कि यूपी में आपकी कितनी डॉल्फिन्स मिली और असम में आपकी कितनी डॉल्फिन्स मिल गई। ये कंसेप्ट है कि यूपी में हमें 1272 डॉल्फिन्स देखने को मिलती हैं एंड असम में 962 डॉल्फिन्स। क्लियर? और टोटल कितना ऑन एन एवरेज हमें देखने को मिलती है, सेंसस कितनी है, 2500 से लेकर 3000 तक। क्लियर? अब यहां पे लिखा कि जो गंगा रिवर डॉल्फिन सेंसस है ये एक कोलैबोरेटिव एफर्ट है यूपी सरकार का एंड डब्ल्यूडब्ल्यूएफ मतलब India supported by the National Mission for the Clean Ganga, जो कंडक्ट किया गया था 5 अक्टूबर से 8 अक्टूबर 2015 के बीच में। 1263 डॉल्फिन्स हैं कहां पे? यूपी के अंदर। क्लियर? सर्वे टीम ने क्या देख लिया कि interviewed about 700 community member across 80 villages along the river in the course of journey. यहां पे वाराणसी का भी जिक्र किया गया, यूपी का एक शहर है जो downstream which was not surveyed in 2012 recorded 269 dolphins. Even Ghaghara, ये क्या चीज है? Left bank tributary of river Ganga, Rapti sub tributary of river Ganga, Gandak left bank tributary of river Ganga, Chambal sub tributary of river Ganga, जो Chambal is considered as the tributary of river Yamuna, तो हम लोग ऐसे बोल सकते हैं कि Chambal is the sub tributary of river Ganga.
recorded an increase, whereas Ramsar site Bridge Ghat to Narora recorded a decrease. तो ये है आपका कंसेप्ट। यहाँ पे, यहाँ पे लिखा कि river covered including Ganga, Ramganga, Yamuna, Chambal, Ken, Betwa, Son, Sharda, Gerua, Ghaghara, Gandak, Rapti covering during October 5 से 8 2015 की no dolphin in Ramganga, Son and Ken. की 2015 में जब सेंसस कैलकुलेट किया गया था गंजेटिक डॉल्फिन का, तो रामगंगा, सोन और केन में हमें गंजेटिक डॉल्फिन नहीं मिली थी। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़ते हैं। तो यहां पे लिखा कि इन द फर्स्ट शेड्यूल, ये स्टेटस ऑफ कंजर्वेशन क्या चीज है, ये आता है first schedule of Indian wild life protection act 1972 के तहत। क्लियर? सेकंड आया कि एंडेंजर्ड बाय द, अरे ये लिखा गया, डिक्लेयर कर दी एंडेंजर्ड है या क्रिटिकली एंडेंजर्ड है या वल्नरेबल है, वो किसके द्वारा? वो द्वारा किया जाता है international union for the conservation of the nature, जिसको बोला गया IUCN। अरे स्टूडेंट्स, IUCN के लिए थोड़ा सा डाटा आप लोग ऐड ऑन करें कि what do you mean by IUCN। So देखें यहां पे नंबर 1 लिखा गया, कहते it is a membership union uniquely composed of both government and the civil society organization। कि ये एक मेंबरशिप यूनियन है गठित की गई किसके द्वारा और कौन-कौन है इसके अंदर, सरकार आएगी, गवर्नमेंट आएगी एंड सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस। और अगर और भी चलें आगे, यहां पे लिखा it was created in 1948 कि it is a global authority on the status of the natural world and the measures needed to safeguard it. Clear है? और आपको इसका हेडक्वार्टर्स कहां पे देखने को मिलेगा? मोस्टली जो इंटरनेशनल लेवल के हेडक्वार्टर्स हैं आपको स्विट्जरलैंड में देखने को मिलते हैं। सो स्टूडेंट्स, यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बट फिर भी कोई प्रॉब्लम्स रहती हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा। आगे चलते हैं। यहां पे लिखा अपेंडिक्स 1 के अकॉर्डिंग जो लिखा गया मोस्ट एंडेंजर्ड है of the conservation on the international trade in the endangered species, जिसको साइट्स बोला गया। नेक्स्ट आया यहां पे कि अपेंडिक्स 2 के तहत कि migratory species that needed conservation and the management or would significantly benefit from the international cooperations of, of the Convention on Migratory Species, that is your CMS. This is your important for the prelims perspective. अगर मैं बात करूं नेशनल एक्वेटिक एनिमल की, तो 2009 में, in 2009 during the first meeting of the National Ganga River Basin Authority, the Gangetic River Dolphin was declared as the national aquatic animal. Again, prelims perspective से ये चीजें आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहती हैं। क्लियर है ना? ये चीज इंपॉर्टेंट है कि नेशनल एक्वेटिक एनिमल भारत का 2009 में डिक्लेयर कर दिया गया था। कब? अरे जब national Ganga river basin authority की सबसे पहली मीटिंग हुई थी, तब उस मीटिंग के अंतर्गत ये डिक्लेयर कर दिया गया था कि जो आपकी गंजेटिक रिवर डॉल्फिन है वो भारत के लिए नेशनल एक्वेटिक एनिमल का दर्जा ले चुकी है। क्लियर है? उसको डिक्लेयर कर दिया गया था। अगर आगे चले तो the National Mission for the Clean Ganga celebrates 5th October as the National Ganga River Dolphin Day. Again prelims perspective से इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? मैं बार बार रिक्वेस्ट करता हूं, कोई भी डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखकर बताइएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो यहां पे डॉल्फिन के कुछ फैक्ट्स लिखा कि West Bengal is the home to both Irrawaddy dolphins and the Ganga's river dolphin. Clear? हालांकि ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये चीजों को थोड़ा सा ध्यान से देखा करो कि इरिगेशन प्रोजेक्ट है and the river population are the main threats to the species. Clear कि जो इरिगेशन प्रोजेक्ट लेकर और रिवर पॉपुलेशन को लेकर वो मेन थ्रेट्स हैं इन दोनों स्पीशीज के लिए। क्लियर? लिखा कि habitat of the Irrawaddy dolphin is more protected as it falls in the Sundarbans. अरे सुंदरबन क्या चीज है स्टूडेंट्स, हमने देख लिया था कि जो गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है and that delta is called as Sundarban. और हमने ये भी चीज फोकस की थी कि why this delta called as Sundarban, क्योंकि यहां पे हमें एक पर्टिकुलर स्पीशी, ट्री की स्पीशी मिलती है एंड that is your सुंदरी। उसी के आधार पे हमने सुंदरबन रख दिया था। इवन हमने एक और न्यूज पढ़ी थी, रिवीजन करना है तो अरे सबसे बढ़िया मौका रहता है रिवीजन करने का। तो सुंदरबन में हमें एक फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं, mangrove forest. Mangrove forest recently destroy हो गए थे, उसका मैक्सिमम पार्ट, क्यों? साइक्लोन एम्फन आया था। क्लियर है? आगे चलते हैं। लिखा कि conservation of the Ganga's river dolphin will also ensure protection of the river ecology. State has also propose a dolphin census. अब प्रपोजल क्या था कि declaration of stretch of river Hooghly, declaration of 6 conservation reserves, even establishment of the East Kolkata wetland species, expansion of the Teesta wildlife sanctuary. Teesta क्या है? The main tributary of river Brahmaputra, उसी के आधार पर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी थी। Formation of the standing committee for the state board for the wildlife. Clear ये चीज, इस चीज को ध्यान में रखना आप लोग। आगे प्रोजेक्ट डॉल्फिन के तहत ही क्या है कि wild life protection act in 1986 after the launch of Ganga action plan जो 1985 में आया, तो उसके बाद आया था आपका कि government included Gangetic dolphin in the first schedule of the Indian wild life protection act 1972, कि भारत सरकार ने ना गंजेटिक डॉल्फिन्स को first schedule of the Indian wild life protection act 1972 के अंडर डिक्लेयर कर दिया था। ठीक है, अरे इसका मतलब डिक्लेयर करने का मतलब क्या रहेगा स्टूडेंट्स, कि इसका मतलब है कि highest degree of protection against the hunting. ठीक, सेकंड डिक्लेयर करने का मतलब for instance Vikramshila Ganga's dolphin sanctuary was established in Bihar under this act, most important. Clear है? आगे बढ़ते हैं कंजर्वेशन प्लान के लिए। कहते हैं conservation action plan for the Ganga's river dolphin 2010 से लेकर 2020 तक, जो आपको आइडेंटिफाई करवाता है कि threats to the Gangetic dolphins and impact of the river traffic, irrigation canals and the depletion of the prey base on the dolphin population. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक?
आगे बढ़ते हैं, यहां पे लिखा कि the National Ganga River Basin Authority, concept है National Ganga River Basin Authority, जिसका नाम रिप्लेस कर दिया गया नेशनल गंगा काउंसिल ने इन 2009 में, constituted a working group under the Patna University to prepare a conservation action plan, ताकि वो कंजर्वेशन एक्शन प्लान बना सकें for the Gangetic dolphins in 2009। Okay, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहेगी state of the young child in Indian report. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 के लिए। क्लियर है स्टूडेंट्स? शुरू करते हैं। तो यहां पे लिखा कि the state of young child in India, concept है state of young child in India report जो आई वो रिलीज किसने की? Release by the mobile creches, a non governmental organisation, जिसको बोला गया एनजीओज। क्लियर है? यहां पे इसी न्यूज के अंतर्गत क्या चीज बोली कि the young child outcomes index and the young child environment index, concept पे फोकस करना। अरे young child outcome index YCOI and the young child environment index मतलब YCEI, ये दो इंडेक्स आए are the part of the, अरे ये दोनों इंडेक्स किसके पार्ट थे? ये थे state of the young child in India report के। ये जो report state of the young child in India report तैयार की गई मोबाइल क्रेचेस के द्वारा कि mobile creche work in the field of early childhood care and the development by the ensuring creches services at the construction sites and the slum settlements across the several cities. अरे कंसेप्ट है कि जो क्रेच सर्विस देता है उसको ध्यान में रखता है सबसे ज्यादा कौन से जगह पर, एक तो कंस्ट्रक्शन साइट पे एंड द स्लम सेटलमेंट्स पे। क्लियर? इवन ये मेजर करते हैं हेल्थ को। सबसे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है nutrition and cognitive growth of the children in the age group of 0 to 6 years with the help of indicators such as, अब कौन से इंडिकेटर्स हैं जो ये क्रेचेस को हेल्प करेंगे, वो हैं infant mortality rate, stunting and the net attendance at the primary school level. Clear?
आगे आया कि it has been constructed for 2005 से 2006 एंड 2015 से 2016 तक to enable the interstate comparison as well as provide an idea of change over the time. तो यहां पे कोई डाउट तो नहीं है। आपकी दो से तीन चीजें इंपॉर्टेंट हैं, वो क्या हैं? ये वाला पहला, दूसरा और तीसरा सिविल सर्विसेज के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, Prelims, Prelims और Prelims के लिए। क्लियर है? ये चीज थोड़ी सी आप लोग अंडरलाइन करके रखें। आगे बढ़ते हैं। तो ये रहा आपका इंडिकेटर, कंपैरिजन कर लिया गया यहां पे 2005 से 2006 का और 2015 से 2016 का कि children's under the, just a second, under the 5 years कितना परसेंटेज है, under the 5 year who are wasted, अब who are severely wasted, अब 5 years who are underweight, तो वो परसेंटेज दिखाया गया। क्लियर है? आगे चलते हैं। यहां पे लिखा कि भारत के कुछ राज्य Kerala, Goa, Tripura, Tamil Nadu and Mizoram are among the top 5 states for the well-being of the children. अब कंसेप्ट पे फोकस करना, भारत के नॉर्थ ईस्ट राज्यों में से, स्टेट्स में से त्रिपुरा एंड मिजोरम ने पहला स्थान हासिल कर दिया नॉर्थ ईस्ट के अकॉर्डिंगली। बट अगर देखा जाए तो Kerala, Goa, Tripura, Tamil Nadu and Mizoram among the top 5 states for the wellbeing of children. Next आया कि असम, मेघालय, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, Jharkhand, UP and Bihar have scores below the country's average. तो भारत के इन्हीं राज्यों ने एक एवरेज मार्क्स से भी कम मार्क्स हासिल किए। तो ओवरऑल इंडिया का स्कोर कितना रहा? 0.585। कहते इट हेल्प्स टू, अब इसी तरीके की रिपोर्ट्स हमें हेल्प करती हैं समझने में, understand the policy, environment, enablers that influences, so that influence a child's well-being. लिखा गया कि it was constructed for the 2015 से 16 only due to the limitation of the data availability. Even Kerala, Goa, Sikkim, Punjab and Himachal Pradesh have secured the top 5 positions. फिर से important. Clear? The 8 states with the below average scores on the, ये क्या चीज है? Young children's, OI stands for your index, clear है, have also performed poorly on this one. The overall India score is 0.672. अरे my dear students, young children outcome index में भारत ने कितना ओवरऑल स्कोर कर लिया? स्कोर है वो 0.672 का।
ये चीज पे फोकस करना। अब, अब याद करें स्टेट्स के पर्सपेक्टिव कि केरला का कितना है इंडेक्स स्कोर, गोवा का कितना है, त्रिपुरा, तमिल और मिजोरम का कितना है। और यहां पे हमने लिख दिया बिलो एवरेज के लिए नंबर वन पे बिहार, फिर Uttar Pradesh, then Jharkhand, then Madhya Pradesh, then Chhattisgarh. <clears throat> Clear है? आगे बढ़े, यहां पे लिखा कि इंडिया स्पेंड, अब भारत ने कितना निवेश कर दिया, 1723 रुपीस पर चाइल्ड पे 2018 से 2019 के साल में। अरे जो 1723 रुपए हर एक बच्चे के लिए 2018 से 2019 में निवेश किया गया, वो उसके न्यूट्रिशन को देखते हुए किया, हेल्थ केयर पे किया, एजुकेशन पे किया and other necessary protection services पे किया, विच इज इनसफिशिएंट। हालांकि अभी भी वो इनसफिशिएंट हैं, हम लोग सफिशिएंट नहीं बोल सकते, and fail to reach the entire eligible population. Clear? आगे बोला गया कि यही चीजें हाईलाइट करती हैं जो हमें दिखाती हैं that budgetary allocations for the Ministry of Women and the Child Development has increased on a yearly basis. However, all the additional funds, अब बजट के तहत जो पैसा रखा गया, अब और भी जो एडिशनल फंड्स हैं have been allocated toward the nutrition delivery पे करना है हमें, न्यूट्रिशन पे ज्यादा फोकस करना है। अरे कौन सी स्कीम के तहत? वो है integrated child development scheme, that is your integrated child development scheme. अब स्टूडेंट्स आप लोग मेरे साथ बने रहें और हम लोग आईसीडीएस के ऊपर थोड़ा सा वर्क कर लेते हैं। आईसीडीएस क्लियर? अब क्या चीज है ये? तो यहां पे लिखा गया this is a integrated child development scheme. तो इसी के अंतर्गत क्या चीज है कि द स्कीम की स्कीम प्रोवाइड स्पेसिफिक इंटरवेंशन, इंटरवेंशंस जो टारगेट करते हैं टुवर्ड्स, अब ये स्कीम के अंतर्गत वो टारगेट किया गया वो वल्नरेबल ग्रुप को जिसके अंतर्गत childrens below the age of 6 years and the women include है। क्लियर है? इवन ये इंप्लीमेंट किसके द्वारा किया गया? Implemented by the Ministry of Women and Child Development. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? फिर भी कोई डाउट है ना तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें। आगे चलते हैं। अब यहां पे लिखा कि भारत सरकार ने इंट्रोड्यूस किया सेवरल कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसीज को एंड फ्लैगशिप प्रोग्राम्स को, like integrated child development scheme and the national nutrition mission. याद रखें ये चीज इंपॉर्टेंट है। भारत सरकार ने कई ऐसी स्कीम्स को लॉन्च किया, जैसे कि लॉन्च किया गया इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, उसी के तहत इसकी सिमिलर स्कीम्स हैं नेशनल न्यूट्रिशन मिशन जिसको बोलेगा पोषण अभियान, ये आपके सामने है, ठीक है। फॉर, अरे क्यों स्कीम लॉन्च की गई, पोषण अभियान क्यों लॉन्च किया? For the early childhood development in the country, but need of the hour is to implement them effectively through the proper coordination among the various ministries. अब what do you mean by Poshan Abhiyan? What do you mean by Poshan? Just a second. अरे पोषण अभियान के अंतर्गत क्या चीज है, तो यहां पे लिखा was launched by the government on March 8, 2018. Clear है? नेक्स्ट आया यहां पे कि to reduce stunting, under nutrition, anaemia. Second और क्या लिख सकते हैं, the target of the mission is to bring down stunting among the children in the age group of 0 to 6 years. अरे कितना, फ्रॉम 38.4% से लेकर 25% तक। क्लियर है, बाय 2022। तो ये है आपका पोषण अभियान जो लॉन्च किया गया भारत सरकार के द्वारा 8 मार्च 2018 को। और हमने क्या डिक्रीज करना है, अंडर न्यूट्रिशन, एनीमिया को। क्लियर है? आगे चलते हैं।
यहां पे लिखा the recently unveiled National Education Policy 2020 among other schemes programs like mid day meal scheme. हमने ये भी देख लिया था कि मिड डे मील स्कीम में क्या चीज थी। भारत सरकार ने यह भी लिखा हुआ था अगर किसी भी प्रॉब्लम्स के तहत मिड डे मील स्कीम ना मिल पाए तो उसी के अकॉर्डिंग उतना पैसा या कुक्ड फूड घर घर जाकर जो स्टूडेंट्स हैं अवेल कर रहे हैं ऑफर स्कीम को, उनको दिया जाएगा। ठीक है, तो इसी के स्कीम के तहत भारत सरकार ने दिल्ली सरकार को भी निर्देश जारी किए थे ना, जो हमने कल न्यूज को देखा था। लिखा कि इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना national nutrition policy 1993 towards ensuring the early childhood care and comprehensive education has to implemented properly to ensure universal access to high quality early childhood care and the education across the country in a phased manner. Important है ये चीजें आप लोगों के लिए स्टूडेंट्स, ये चीजें इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे बढ़ते हैं, हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहेगी वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सोलर ट्री, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 3 के लिए। शुरू कर सकता हूं? ओके, तो इस स्कीम के तहत, सॉरी इस न्यूज के तहत क्या है, तो लिखा कि centrally mechanical engineering research institute, concept है centrally mechanical engineering research institute जो दुर्गापुर में है, उन्होंने बनाया है दुनिया का world largest solar tree which is installed at CSIR and CMERI residential colony के अंतर्गत। ठीक, इंपॉर्टेंट याद रखें ये चीज इंपॉर्टेंट है। इवन पेरिस एग्रीमेंट के तहत भारत सरकार अब पेट्रोल डीजल से धीरे धीरे शिफ्ट हो रही है रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर, जो हम लोग यहाँ पे सोलर ट्रीज को लगा रहे हैं, ये उसी के अंतर्गत है जो हमने मिशन को अचीव करना है 165 गीगावाट का या फिर 225 गीगावाट्स का। क्लियर है? यहां पे लिखा कि installed capacity of the solar trees is above 11.5 kilowatt per hour के अकॉर्डिंग है, एंड सॉरी वाट पर आवर्स है, एंड हैज एनुअल कैपेसिटी। तो पूरे साल में ये कितना जनरेट कर देंगे, ये जनरेट करेंगे 12,000 से 14,000 units of the clean and green power. Clear? अरे क्लीन एंड ग्रीन पावर तभी तो बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर कोई एमिशन होता ही नहीं है। ठीक, there are total of 35 solar PV panels in each tree. Concept है हर एक ट्री के अंदर 35 सोलर पीवी पैनल्स हैं and each solar tree will cost 7.5 lakh rupees. Clear?
आगे लिखा कि making farming sustainable, it can widespread usage in the agriculture activities such as high capacity pumps, e-tractors and e-power tillers. Prelims perspective से ये चीज इंपॉर्टेंट है, यहां पे भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपका इंपॉर्टेंट रहेगा और ये आपका प्रीलिम प्लस Mains दोनों में इंपॉर्टेंट है कि हमें पूरे साल में कितनी clean and green power generate करके देगा आपका वर्ल्ड लार्जेस्ट सोलर ट्री जो हमने दुर्गापुर के अंदर लगाया। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। तो क्या लिखा कि जो CO2 emission है, कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन है, सेविंग हो जाएगी, क्योंकि यहां पे कुछ एमिट हो ही नहीं रहा, क्योंकि हमने ये भी देखना है ना कि पेरिस एग्रीमेंट के तहत भारत ने कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को कम करना है, तो ये हेल्प करेगा हमारे लिए। तो लिखा कि each solar tree has a potential to save 10 to 12 tons of CO2। अरे कंसेप्ट है, हर एक सोलर ट्री 10 से 12 टन कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को रोकने में मददगार है। Emission being released into the atmosphere, clear है, as the greenhouse gases when compared with the fossil fuels fired energy generations. Important prelims plus mains के लिए यूपीएससी इसी तरीके का डाटा मांगता है हमारे से। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि जो कोलैबोरेशन में ग्रिड्स तैयार किए, आप यहां पे देख लें, ये एक ट्री है, clear. The integrated micro small medium enterprises can align their business model with the Pradhan Mantri Kisan Urja Suraksha Evam Utthan Utthan Mahabhiyan. Concept पे फोकस कीजिए। अरे एमएसएमई को भी इंक्लूड कर लिया, किसके अंतर्गत? प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, जिसको बोलेगा PM Kusum scheme for the farmers for developing a renewable energy based energy grids. Most important for your mains perspective. Clear है? हम क्लीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी वाले सेक्टर को भारत के एग्रीकल्चर सेक्टर्स के साथ मिलाएंगे और दोनों की मदद लेंगे। आगे लिखा इंटरनेट ऑफ थिंग फीचर्स के अंतर्गत the solar tree also has a capability to incorporate IoT based features. Clear? मतलब क्या रहेगा, राउंड द क्लॉक चौबीसों घंटे ये चीज CCTV surveillances in agriculture field concept पे फोकस करें, जो अटैक होते हैं एग्रीकल्चर के ऊपर, ठीक है, रियल टाइम ह्यूमिडिटी को मेजर करेगा, wind speed, rainfall predictions and the soil analytics sensors important.
आप लोग कंसेप्ट देख लीजिए इसके क्या एडवांटेजेस जा रहे हैं, ठीक है। और अगर मैं बात करूं रियल टाइम असेस की, कहते the energy generation data can be monitored at the real time और on the daily basis. Clear? आगे चलते हैं। तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज है स्पॉट रोबोट। तो ये क्या चीज है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जीएस पेपर 3 के लिए स्टूडेंट्स। इसके अंतर्गत क्या चीज है तो देखें, यहां पे बोला रिसर्चर्स जो बॉस्टन से हैं, कहां की है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, उन्होंने डेवलप किया स्पॉट को। ये है जो आपका कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्या है? ये एक हैंडल डिवाइस है जो चल सकता है, जिसकी 4 लेग्स हैं, similar to dogs, climb stairs, चढ़ भी सकता है पौड़ियों को, traverse rough terrains and small enough to be use as indoors. कहते it can measure skin temperature, breathing rate, pulse rate and the blood oxygen saturation in the healthy patients from the 2 meters away. इसके अंदर 4 कैमरास हैं, ये चीज इंपॉर्टेंट है। ये क्या मेजर कर सकता है? बॉडी टेम्परेचर कैसे मेजर करेगा? Infrared camera measure skin temperature जो इसके फेस पे लगा हुआ है। Algorithm then correlate the facial skin temperature with the core temperature body. Clear? हालांकि ये चीज तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ब्रीदिंग रेट कैसे मेजर करेगा? कहते हैं when patient wearing a mask breathe, their breath changes the temperature of the mask. The infrared camera measure this temperature change. Clear? Enabling the researchers to calculate the breathing rate. Pulse rate कैसे मेजर करता है? जब haemoglobin binds to oxygen and flow through the blood vessels, it results in slight change in color. So ये कलर को चेंज कर लेगा स्पॉट रोबोट आपका। कहते हैं ये रोबोट कोविड नाइनटीन में काफी ज्यादा कारगर है, जो health care workers can avoid exposing themselves to risk by maneuvering the robot to wherever patients are sitting. The robot can also carry a tablets that allow the doctors to ask the patients about their symptoms without being in the same room. Important है ये न्यूज, क्लियर है? तो स्टूडेंट्स मैं आज तक का सेशन यहीं तक कवर अप कर रहा हूं और एंड यहीं तक करता हूं। किसी को आज के सेशन में कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखिएगा और आप लोग मेरे साथ इसी तरीके से बने रहें। हम लोग current affairs को हर एक मंथ का इसी तरीके से कवर अप करते जाएंगे। So thank you guys.